स्रीमती संगीता आजाद जी धन्यवाद सभापती महोदे मैं बहुजन समाज पार्टी की तरफ से अपनी बात रखने के रेख खड़ी हुई हूँ और अपनी बात एक प्रसिद वाक्य से शुरू करना जाओंगी कि सकी सईया तो खूब ही कमाता है महगाई डायन खाये जाता है महगाई की मार से आज हर वह वेक्ति पीडित है जो आर्थिक रूप से कमजोर है खासकर ग्रामिन शेतरों में हमारा किसान सबसे जादा इस महगाई की मार को जेल रहा है सरकार का जहां दावा था कि 2022 में वो किसान की आए दोगनी करेगी लेकिन बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि किसान की आए आदी हो गई है और महगाई की मार दोगनी से तीगुनी हो गई है इसी महगाई में आप लोगों ने बच्चों की पेंसिल, रबर, शौपनर और अन्य जरूरी सुविदाएं और चीजों को भी GST लगा कर महगा कर दिया है जिसके वज़े से SC, ST, OBC तता सामानेवर के गरीब छात्रों को अपनी पढ़ाई बीच में ही रोकनी पड़ जा रही है और उन्हें अपनी पढ़ाई को छोड़ कर दूर बड़े शहरों में जाकर नोकरी करने पे मुझबूर हुआ जा रहा है ताकि वह अपने परिवार का खयाल रख सके इसी बीच में यूकरेन और रूस के बीच में चल रहे यूद के कारण इंधन, खाद तेल और अन्न घरेदी सामान की कीमतों में भारी वृद्धी आई है भारती बजारों में विदेशी निवेशकों द्वारा भारी विकवाली और विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों एफपी आई को निकाल लिये जाने के कारण भारती रुपे में अमेरिकी डॉलर के मुकाबले भारी गिरावट आई है 29 जून 2022 को यह आज तक का सबसे निचले सरका रेकॉर्ड है जहां एक डॉलर की कीमत 69.03 रुपे हो गई है क्या यह सच नहीं है कि किसी भी देश की मुद्रा डॉलर के मुकाबले में अगर गिरती है तो अंतर रास्ट्री यह जगत में उस देश की शाक भी गिर जाती है वानिज्य और उद्योग मंत्राले के आकणों की अनुसार भारत में मुद्रा स्वितियों की दर 2021 में 13.11 प्रतिशत से बढ़कर 15.88 प्रतिशत हो गई है MPC की अनुसार मुद्रा स्वितियों की उच दर पर बने रहने से मुद्रा स्वितियों संबंदी हमारी अपेक्षाएं गलत साबित होंगी और इसके कारण इसके परिणाम स्वरूप मुद्रा स्विति की दर में और बढ़ोतरी हो जाएगी अता मुद्रा स्विती संबंदी अपक्षाओं को पूरी करने के लिए मौदरिक नीती संबंदी और उपाय किये जाने की आवशक्ता है अर्थ विवस्ता में आ रहे हैं निरंतर उतार चड़ाओ कारण वास्तों में भारत की सभी वस्तों और मूले तेजी से बढ़ जा रही है जिसके वस्तों में आयाजकों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है मार्च 2022 के शुरुवात में कच्चे तेल की कीमत 140 डॉलर प्रति बैरल थी जो की 14 वर्षों में सबसे जादा अधिक है जिसके कारण भारत में पेट्रो, डीजल, घरेलू ग्यास की कीमतों में भारी बढ़ोत्री आई है सरकार ने उज्वला योजना के तहट धेर सारे सिलिंडर तो बाटे और कई सारे दावे किये लेकिन आज गाउ में वो हालत है कि लोगों के सिलिंडर भूसे में रखे जा रहे है उनको पास इतनी आमदनी नहीं है कि उस सिलिंडर को दुबारा भरवा सके फल और सब्जियों के दाम भी फल सब्जी और अन्ध खात पदारतों के दाम भी आसमान चू रहे हैं पहले ही बड़ी वी महंगाई से जनता त्राही त्राही हो रही है और जनता के हितों का ध्यान न रखकर दुबारा जियस्टी की दरों में सरकार ने वृद्धी किया जिससे महंगाई की आग में और घी डालने का काम हो रहा है आज आम आदमी की थाली से दही, पनीर, लस्ती, शहद, सूखा, मखाना, सोया, बीन, मटर, गेहूं और अन्य अनाज तथा मुर्मुरे पर 5% की जियस्टी लगा दी गई है एक और तो हमारे देश में नोकरियों की भारी कमी है और कोई आय का अन्य जर्या उपलब्द नहीं हो पा रहा है इसमें ये जियस्टी लगाना बहुत ही दुखद है अभी COVID-19 के प्रकोप खतम नहीं हुआ है बलकि दूसरी तरफ मंकी पॉक्स का भी वाइरस अपने पैर तेजी से फैला रहा है हमारे देश में इसमें सरकार ने अस्पताल और उपचार छेतरों में भी जियस्टी लगा कर आम आदमी को और परिशान करने का ही काम किया है डालिसीस पर जियस्टी पांच प्रतिशत से बढ़ा कर 12-18 प्रतिशत कर दिया गया पेसमेकर पे GST 5 प्रतिशत से बढ़ाकर 12-18 प्रतिशत कर दिया गया लेंस और आई ट्रीटमेंट पे GST बढ़ाकर 9 प्रतिशत से 12-18 प्रतिशत कर दिया गया कैंसर ट्रीटमेंट की भी GST बढ़ाकर 5 प्रतिशत से 12-18 प्रतिशत कर दिया गया तथा जिससे लोगों के स्वास्त सुभिधाओं में और उनकी देखभाल में भारी मातरा में कमी आएगी मैं मान्मिय मंत्री जी से ये निरोट करना चाहूंगी कि मान्मिय मंत्री जी मेरे बताए हुए बिंदूओं पर पुना विचार करें और देश की गरीब असहाय तथा आर्थिक रूप से दबे कुछले लोगों को हितों के ध्यान रखकर सभी छेत्रों में बड़ी वी जीस्टी दर को पुना विचार करने का प्रवक करें तथा पेट्रोल डीजल रसोई ग्यास तथा अन खाद पदार्थों पर लगाए गए दामों में कमी करें साथी साथ य झाल